हाय गाइस, horlicks ऑर्डर किया था चॉकलेट डिलाइट फ्लेवर वाला। आजकल बड़े सारे फ्लेवर आ गए इसके, केसर बादाम, इलायची सरप्राइज, वो भी बाद में ट्राई करेंगे। 500 ग्राम का ये पैक है जो कि two forty nine rupees M R P, थोड़ा बहुत डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। और यहाँ हमें दी है न्यूट्रिएंट्स की इन्फॉर्मेशन। हर 100 ग्राम में 370 कैलोरीज, 10 ग्राम प्रोटीन, 78 कार्ब्स और शुगर 32 ग्राम है, जिसमें कि एडेड शुगर is 14 ग्राम, बाकी नेचुरल शुगर है। फैट 2 ग्राम, विटामिन ए है, B one, B two, B three, B five और मिनरल्स जैसे कि कैल्शियम, आयोडीन, आयरन और पोटेशियम, ये सारी चीज़ें हैं। शेल्फ लाइफ इसकी 11 महीने की है और इंग्रेडिएंट्स इसमें है सीरियल्स 23%, बार्ले यानी कि जौ 13%, wheat malt, cereal extract, sugar, milk solid, cocoa powder, soya protein और भी थोड़ी बहुत चीज़ें हैं। So let's quickly open the pack. मैंने तो ये बॉटल वाला लिया है, इनका ना रिफिल वाला भी आता है 500 ग्राम में, वो ले सकते हो। अच्छा, इसको आप ठंडे दूध में, गर्म दूध में, किसी में भी बना सकते हो। उन्होंने जो पैक पे सर्विंग बताई है 27 ग्राम, जो कि 3 चम्मच भर के, बट मुझे लगता है एक ग्लास के लिए एक चम्मच भर के horlicks काफ़ी है, फिर ना बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा। आप इमेजिन करो 3 चम्मच भर के। चलो कमिंग टू द पॉइंट, जौ और वीट का combination with chocolate flavour is not bad. Nutrients तो हैं इसमें, टेस्ट के लिए अच्छा है, पर ये सब मत सोचना कि इससे हाइट वाइट कुछ बढ़ेगी, वो सब मार्केटिंग गिमिक होता है। हाँ, उन बच्चों के लिए अच्छा है जिनको दूध अच्छा नहीं लगता, वो प्लेन दूध नहीं पी सकते हैं, तो horlicks डालने से फ्लेवर और टेस्ट अच्छा हो जाता है, तो बच्चे आराम से पी सकते हैं। तो एटलीस्ट वो सेटिस्फेक्शन है कि बच्चा दूध पी रहा है। और हाँ, प्लेन दूध से इसलिए भी बेटर है कि प्लेन दूध में आप या तो शुगर डालोगे या तो हनी डालोगे। यहाँ पर शुगर है लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं, आप कंट्रोल कर सकते हो। आप सिर्फ एक चम्मच horlicks डालो, खुशबू चॉकलेट का फ्लेवर भी आ गया, बच्चे को मीठा भी लगेगा, वो गट गट पी जाएगा। So that was it. Video को Like करना, Share करना, Subscribe करना और हाँ, इनका रिव्यू सुनने के बाद जाना। ये अभी सो के उठा था इसीलिए ऐसा लग रहा है। कैसा है?
अच्छा है।
मीठा है? चॉकलेटी है? कैसा है?
चॉकलेटी।
मज़ा आ रहा है?